नमस्कार। नगरीय प्रशासन मंत्री कैलाश विजयवर्गीय और महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने बुधवार को AICTSL द्वारा संचालित इलेक्ट्रिक बसों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। महिलाओं के लिए Pink e-Bus की शुरुआत भी की गई है। प्रदेश का पहला bus radio Atal Radio का भी लोकार्पण किया गया। बता दें कि BRTS corridor में चल रही आई बसों को रिप्लेस कर ई बसें चलाई जाएंगी। दावा यह है कि डिजिटल बसें हटाने और ई बसों को संचालन से एक अवधि में करीब 4 crore kilo carbon dioxide उत्सर्जन रोका जाएगा। ऐसा करने से Indore Green Mobility BRTS वाला पहला शहर बनेगा। महापौर भार्गव ने यह बताया कि देश का सबसे स्वच्छ शहर अब नवाचारों का शहर बन चुका है। Indore के अपने Atal Radio का संचालन शहर की सभी सिटी बसों और BRTS पर चलने वाली ई बसों में होगा। रेडियो से लोगों के मनोरंजन के साथ साथ नगर निगम और मध्य प्रदेश प्रशासन की योजनाओं का प्रचार भी किया जाएगा। रेडियो का संचालन गीता भवन स्थित AICTSL मुख्यालय से किया जाएगा। रेडियो में युवाओं के लिए रोजगार सूचना, कॉरिडोर एवं करियर की सलाह एवं मोटिवेशनल आदि पॉडकास्ट प्रसारित होंगे। महिला सशक्तिकरण और महिला सुरक्षा पर जागरूकता कार्यक्रमों का भी प्रसारण होगा। विशेष कार्यक्रम मेयर संवाद के जरिए संवाद जनता के जनहित के विषयों पर संवाद होगा। स्वच्छता सर्वेक्षण, smart city development, bulletin emergency broadcasting, traffic updates और लाइव अनाउंसमेंट भी इसका हिस्सा होंगे। प्रदेश में पहली बार लोक परिवहन की बसों में इंटरनेट रेडियो होगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर महिलाओं के लिए महिला चालक व परिचालक के साथ BRTS पर पिंक इलेक्ट्रिक बस का संचालन होगा। वहीं बता दें कि AICTSL द्वारा वर्ष 2021 से दो पिंक बसें शुरू की गई थी। वहीं अहिल्या वाहिनी नाम से संचालित इन बसों में महिलाओं को जागरूक करने हेतु विशेष ब्रांडिंग की गई है। वहीं चलिए बताते हैं कि आखिर ई बसों की विशेषता क्या है। BRTS पर कुल 30 इलेक्ट्रिक प्रीमियम एसी बसों का संचालन प्रारंभ किया जा रहा है। इलेक्ट्रिक बस एक बार चार्ज करने पर 250 से 300 किलोमीटर तक चलेगी। वहीं नई ई बसों में कुल 35 सीट रहेंगी, जिसमें वृद्धजनों एवं महिलाओं के लिए अलग से बैठक व्यवस्था होगी। दिव्यांगों के लिए व्हीलचेयर व्यवस्था भी रहेगी। वहीं diesel buses हटाकर ई बसों की कुल संचालन अवधि में 4 करोड़ 9 लाख किलो carbon dioxide पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करने में सहायक होगा और इससे शहर को कार्बन क्रेडिट पॉइंट अर्जित हो सकेंगे।